किसान आंदोलन को चलाने के साथ साथ अब किसानों के सामने गेहूँ की फसल कटाई को लेकर संकट खड़ा हो गया है। संकट इस बात का है कि किसान आंदोलन में रहे या खेत में लगभग तैयार हो चुकी फसल को निकाले। इस संकट से निकलने के लिए किसान और किसान नेताओं की ओर से विशेष रणनीति तैयार की गई है और अब इस रणनीति को आगे बढ़ाया जा रहा है। किसानों का कहना है कि जब तक फसल की कटाई चलेगी तब तक आंदोलन की कमान बुजुर्गों के कंधों पर होगी और ये बुजुर्ग ही इस आंदोलन को चलाएँगे। आंदोलन स्थल पर बाकायदा बुजुर्गों के रहने के लिए व्यवस्था की जा रही है ताकि उनको किसी भी तरह की दिक्कत ना हो। इसके लिए युवाओं की कई टीमें अपने अपने समय पर आंदोलन स्थल पर अपनी सेवाएँ देंगे।
देखो भाई साहब, हम हर एक गाँव में जा जाकर लोगों को समझा रहे हैं और लोगों की बड़े बूढ़े जो लोग हैं उनको एकत्रित कर रहे हैं और एकत्रित करके उन्हें धरने पर लाएँगे और जो हमारे युवा साथी हैं वो अपनी फसल कटाई के लिए पंद्रह पंद्रह से पंद्रह से बीस दिन का समय होता है और उसके बाद बड़े बुजुर्ग तो रहेंगे ही रहेंगे, उसके साथ साथ युवा साथी भी हमारे यहाँ धरने पर आएँगे। गाँव से लगभग लगभग पंद्रह से बीस बुजुर्ग यहाँ पे रहेंगे और अभी तो देखो, अभी तो ये पंद्रह से बीस टेंट लगे हैं, आगे आगे देखो जैसे काम चलता रहेगा पच्चीस भी होंगे, तीस भी होंगे, पचास भी होंगे, सौ भी होंगे बिल्कुल। और जब तक हमारे किसान भाई पीछे नहीं हटेंगे जब तक ये तीनों कानून रद्द नहीं होंगे।
फसल किसान की जीविका का साधन है और फसल का समय आ गया, आंदोलन बहुत लंबे समय से चल रहा है। भविष्य में भी पता नहीं कितने समय और इसमें धरना देना पड़े, प्रदर्शन करने पड़े। सरकार अभी जिद पर है, अड़ी हुई है, हट कर रही है। तो अब इसको देखते हुए, फसल को देखते हुए ये निर्णय लिया गया है कि गाँव के अंदर जो हमारे वृद्ध हैं वो अपना धरना स्थल पर आएँगे और खेती को संभालेंगी महिलाएँ और युवा। बच्चे खेती को संभालेंगे, खेत का काम भी खराब नहीं होगा, धरना में भी कमजोरी नहीं आएगी, दोनों काम साथ साथ चलेंगे और खेती का काम जल्दी एक महीने के लगभग समापन हो जाएगा। उसके बाद फिर आंदोलन को और तीव्रता से और गति दी जाएगी, पर खेती के कारण से आंदोलन में किसी प्रकार की कोई कमजोरी नहीं आएगी। बड़ी बहादुरी के साथ किसान उसी तरह से लड़ेंगे, वृद्ध लोगों का आशीर्वाद, सम्मान मिलेगा।
तो क्या ऐसे में बुजुर्गों को चिन्हित करने का काम शुरू कर दिया गया है गाँव में?
हाँ, यहाँ जो संघर्ष समिति है वो गांव-गांव में संपर्क में है और सूचियाँ बनाई जा रही हैं, लोगों को प्रेरित किया जा रहा है और वृद्ध लोग काफ़ी संख्या में यहाँ धरना स्थल पर आएँगे। यही नहीं पूरे देश में अब इस आंदोलन की बागडोर को वो वृद्ध संभालेंगे जो खेती करने में असमर्थ हैं। साठ साल से ऊपर के जो किसान हैं वो आके धरना स्थल पर बैठेंगे और उससे नीचे जो युवा हैं, महिलाएँ हैं, वो खेती को संभालेंगे।
आंदोलन तो सौ सौ प्रतिशत चलेगा और किसान नेताओं की आपने बात भी सुनी हो। अब आ, सबसे जो बड़ी लड़ाई है ना वो ये है कि हमें आंदोलन चलाना है और हमारी जो मातृशक्ति है उसने गांव में कमान संभाल रखी है बहुत भारी तरीके से, और उन्होंने यहाँ सबको ये कह के भेजा है कि लड़ाई जीत के आनी है। एक बात तो ये, दूसरी बुजुर्ग लोग यहाँ पे रहेंगे और जो साथी काम करने वाले हैं वो वहाँ पे रहेंगे, थोड़ा बदलते रहेंगे। और रूटीन बनाया हुआ है गांव के हमारे जो मुखिया हैं किसानों के, उन्होंने रूटीन बनाया हुआ है कि भाई हर गांव से दस आदमी, बड़े गांव से बीस आदमी, तो इस तरीके से जाएंगे ही जाएंगे। बिल्कुल चिन्हित करने का भी काम है और हमारे जो बुजुर्ग हैं ना वो उन्हें चिन्हित करने की ज़रूरत नहीं है, उनमें हम युवाओं से ज़्यादा जोश है बुजुर्गों में, वो अपने आप ही अपनी ड्यूटी समझ के अपने आप ही आने के लिए तैयार हैं, कहने के लिए तैयार है, अपने आप ही कह देते हैं कि यह हमें आना जाना है, तुम यहाँ काम संभालो, अब हम हम वहाँ जाते हैं।